जी हाँ दोस्तों, अगर आपका बजट कम है और summer के लिए आप बेस्ट फ्रेग्रेंसेस ढूंढ रहे हैं बजट के अंदर, तो मैं आज 10 फ्रेग्रेंस के बारे में बताने वाला हूँ। और ये सारे के सारे Paris Corner के हैं। Paris Corner दुबई का ब्रांड है, यूएई ब्रांड है और कई अच्छे अच्छे फ्रेग्रेंसेस, कई महंगे महंगे परफ्यूम्स के क्लोन वो बनाता है। तो किसका क्लोन करता है वो भी बताऊंगा और ये दसों के दसों फ्रेग्रेंस बड़ी फास्ट तरीके से हम आज जानने वाले हैं। वीडियो पूरा जरूर देखना। चलिए शुरू करते हैं। हेलो दोस्तों, मेरा नाम है कंचन पटेल और आप देखना शुरू कर चुके हैं Fragstalk. इस चैनल पर हम फ्रेग्रेंस रिलेटेड बातें करते रहते हैं और हम डेली वीडियोस लाते हैं। तो अगर आपको इस टॉपिक में इंटरेस्ट है, चैनल जरूर सब्सक्राइब कर लीजिएगा और ये पूरा वीडियो देखने के बाद प्लीज इस वीडियो को लाइक जरूर कर दीजिएगा, काफी ज्यादा मेहनत लगती है। आप इस वीडियो को लाइक कर देंगे तो यूट्यूब इस वीडियो को बहुत अच्छा समझेगा, दूसरे लोगों को भी सजेस्ट करेगा। ये जितने फ्रेग्रेंसेस बता रहा हूँ, हमारा वेबसाइट है fragstalk डॉट इन, वहाँ बहुत ही कम प्राइस पॉइंट पे आपको देखने को मिल जाता है। फास्ट डिलीवरी है, फ्री शिपिंग है, हमारा सपोर्ट व्हाट्सएप पे बना होता है। तो fragstalk डॉट इन जरूर विजिट कर लीजिएगा। अगर कोई भी फ्रेग्रेंसेस परचेस करना है एक बार आप जरूर चेक कर लीजिएगा। तो नंबर टेन से हम शुरू करते हैं। नंबर टेन पे मैंने लिया है टी ओ टी वी I P, जो कि बजट में एक बहुत ही दमदार चीज़ है। अगर आपको बहुत बढ़िया सा सेक्सी फ्रेग्रेंस चाहिए जो आप इवनिंग में लगा सकें या फिर पार्टीज में लगा सकें, एक बड़ा महंगा perfume आता है कैरोलिना हरेरा का 212 VIP main के नाम से, और उसका सेम ये डूब करता है। और ये चीज़ आपको बस मिलती है थर्टीन फिफ्टी, तेरह सौ पचास रुपये में, और वो जो ओरिजिनल है वो आपको तकरीबन आठ हज़ार रुपये के लगभग इंडियन मार्केट में मिलता है। अब इसके अंदर बहुत यूनिक तरीके से वोडका का नोट यूज हुआ है, जिन का नोट यूज हुआ है, कुछ आपको एम्बरी अरोमा देखने को मिलता है, मिंट की ठंडी ठंडी फ्रेग्रेंस देखने को मिलती है और स्पाइसी अरोमा भी देखने को मिलता है। तो ये जो चीज़ है बड़ी कमाल की है, लेकिन इसके अंदर एक थोड़ा सा थिकनेस ज़रूर है, तो तेज़ धूप में उतना अच्छा काम नहीं करेगा, लेकिन इवनिंग और पार्टी और summer का टाइम है बढ़िया करेगा। लेकिन शाम के टाइम में या फिर एसी एनवायरनमेंट में आप इसे वियर कर सकते हैं, बहुत अच्छी चीज़ है। और परफॉर्मेंस इसका आराम से आपको पाँच से छः घंटा मिल जाता है, तो इसे आप ज़रूर चेकआउट कर लीजिएगा। दोस्तों बढ़ते हैं नंबर नाइन पे, और नंबर नाइन पे मैंने लिया है ट्रांस डे होम, जो कि क्लोन करता है टेरेडी हर्मिस का। और टेरेडी हर्मिस लोगों को बहुत ज़्यादा पसंद आता है क्योंकि बहुत अच्छा सा सिट्रसी वुडी अरोमा उसके अंदर देखने को मिलता है। वहीं ये चीज़ आपको सेम टू सेम दिखती भी है। उसका जो बॉटल है ओरिजिनल का वो भी कुछ इस तरीके से ही दिखता है। और ये जो चीज़ है बहुत बढ़िया से पहले इसमें रिफ्रेशिंग वाइब्स देखने को मिलते हैं। ऑरेंज का नोट है, उसके साथ में बहुत बढ़िया सा खस वटीवर का नोट मिलाया हुआ है, सीडर वुड का वुडी अरोमा है। तो अगर आपको फ्रेश वुडी टाइप का फ्रेग्रेंस चाहिए, ये चीज़ समा बदल देता है, उस तरीके की चीज़ है। आराम से लगाइए दस बारह स्प्रे इसके और तरोताज़ा और फ्रेश फील ये करवा देगा। और एक इसी लाइन में फ्रेग्रेंस है जो टेरेडी हर्मिस का सबसे बेस्ट क्लोन है, रसासी का फतन। मैं आज भी उसे टॉप पे रखता हूं, लेकिन वो 50 एम एल आता है। वहीं उतने बजट में ये आपको 100 एम एल देखने को मिल जाता है। तो अगर आपको क्वांटिटी ज़्यादा चाहिए और हल्की सी क्वालिटी से कॉम्प्रोमाइज़ कर सकते हैं, ये चीज़ भी बहुत बढ़िया है। परफॉर्मेंस इसका आराम से पाँच घंटे दूसरे लोगों को महसूस होता है, उसके बाद क्लोज हो जाता है।
तो अगर आप अपने साथ में कैरी करते हैं तो दबा दबा के लगाइए और मजा लीजिए। इसमें बहुत बढ़िया से नोट है। summer में टेन ऑन टेन आइटम है, ये जो फ्रेग्रेंस है ये टेन ऑन टेन है, तो इसे आप चेकआउट कर लीजिएगा fragstalk पे। ये थर्टीन फिफ्टी, तेरह सौ पचास रुपए में आपको देखने को मिल जाएगा ओनली। दोस्तों बढ़ते हैं नंबर एट पे और यहाँ दो फ्रेग्रेंसेस मैंने टाई किए हैं। इसका मैंने ऑलरेडी वीडियो बनाया है, डेडिकेटेड वीडियो बनाया है सिद्रत एसेंस का, जो कि इमीर लाइन का है, Paris Corner का ही है। आई बटन पे आपको देखने को मिल जाएगा। और ये दोनों को दोनों फ्रेग्रेंस क्लोन करते हैं मानसेरा की फ्रेग्रेंसेस का। ये मानसेरा का सिद्रत बुआसे का क्लोन करता है, बड़ा ही सिट्रसी और बड़ा प्यारा सा नोट्स इसके अंदर देखने को मिल जाता है, मुझे बहुत पसंद आता है। वहीं ये चीज, इसका नाम है सुपर क्रश, जो कि क्लोन करता है इंस्टेंट क्रश का, ये भी मानसेरा का ही क्लोन करता है। इसके अंदर वनीला के साथ में फ्रेशनेस बिठाया हुआ है, सिट्रस हिंट्स बिठाई हुई है और कुछ यूनिक हिंट्स आपको देखने को मिलती है। और परफॉर्मेंस दोनों का बहुत बढ़िया है, पाँच छः घंटे आराम से दूसरे लोगों को महसूस होते हैं। और इनकी जो बॉटल्स है कुछ इस तरीके से आपको देखने को मिलती है। ये सिद्रत इसेंस का बॉटल है और ये सुपर क्रश का बॉटल है जो कुछ इस तरीके से दिखता है। तो बड़े प्यारे से हैं। और प्राइस पॉइंट की बात करें, fragstalk डॉट इन जो कि हमारा वेबसाइट है उस पर ये सिक्सटीन नाइनटी नाइन रुपीज़ के लगभग देखने को मिल जाते हैं। और दोनों के दोनों वैल्यू फॉर मनी आइटम है। अगर आपको ज़्यादा सिट्रसी फ्रेग्रेंस चाहिए सिद्रत इसेंस पे जाइए, और अगर आपको हल्की सी स्वीटनेस पसंद है, थोड़ी सा वनीला वाला इफेक्ट पसंद है, तो आप सुपर आ, <laughs> सुपर क्रश पे जा सकते हैं। और वुमेन्स और मेंस दोनों के लिए ये चीज़ रिकमेंड की जाती है। दोस्तों बढ़ चुके हैं नंबर सेवन पे, और नंबर सेवन पे मैंने लिया है बैचलर होम स्पोर्ट, जो कि क्लोन करता है शनेल के एल्योरम स्पोर्ट का, और वो काफी महंगा फ्रेग्रेंस आता है। वहीं ये चीज़ उसको बहुत अच्छे से निभाती है। इसका डेडिकेटेड वीडियो मैं बहुत जल्द लाने वाला हूँ, लेकिन अभी आप समझिए कि अगर आपको कोई स्पोर्ट्स एक्टिविटी करनी है, जिम में जाना है, या फिर डे टाइम में अपने दोस्तों यारों के साथ घूमने निकलना है, या फिर डेली रूटीन के लिए अगर आप कोई फ्रेग्रेंस ढूंढ रहे हैं, अच्छा ताज़ा ताज़ा तरो ताज़ा, भाई वाह, इसके अंदर आपको ऑरेंज का नोट देखने को मिलता है, इसके अंदर आपको मस्की टोन देखने को मिलती है, वो एनर्जाइज फील होगा जब भी आप इसे यूज करेंगे। हल्का सा वुडी अरोमा है, इसके अंदर एल्डिहाइड का नोट यूज हुआ है जो आपको फ्रेश लॉन्ड्री टाइप की फील देगा। फ्रेशनेस है, ताजी ताजी खुशबू है और मजा दिला देता है ये चीज। ये है बैचलर होम स्पोर्ट। परफॉर्मेंस इसका, ये फ्रेश फ्रेग्रेंसेस है सारे, तो बहुत ज्यादा उम्मीद मत कीजिएगा। चार से पांच घंटे छह घंटे दूसरे लोगों को महसूस होगा, हो सकता है आपके अराउंड ज्यादा देर चले, लेकिन दूसरे लोगों को डिटेक्ट होता है पांच घंटे के लगभग एलियोरम स्पोर्ट का क्लोन बैचलर होम स्पोर्ट। और प्राइस पॉइंट की अगर बात करें तो ये आपको मिलता है fragstalk डॉट इन जो कि हमारा वेबसाइट है, उस पर ओनली थर्टीन फिफ्टी, तेरह सौ पचास रुपए का, लेकिन वैल्यू फॉर मनी है, आराम से लगाइए और मजे लीजिए इस चीज का। दोस्तों बढ़ते हैं नंबर सिक्स पे, और नंबर सिक्स पे मैंने लिया है वाइब्रेंट वटीवर डिलाइट, जो कि इमीर सीरीज का आता है और क्या गजब की चीज है। मेंस विमेंस दोनों को मैं सजेस्ट करता हूँ। और एक बड़ा महंगा perfume आता है बायरेडो का, बीस पच्चीस हजार रुपए के लगभग, बाल्डे फ्रीक के नाम से वो आता है और ये सेम चीज का क्लोन करती है। वो मैंने ओरिजिनल आज तक ट्राई नहीं किया ये चीज, लेकिन अपने आप में बहुत ही खूबसूरत है।
वटीवर का प्रोमिनेंट नोट देखने को मिलता है, उसके अंदर फ्रूटी अरोमा बिठाए हुए हैं, कुछ फ्लोरल हिंट्स आपको देखने को मिलती है, तो ये एरोमेटिक सा लगता है, कुछ फ्रेश फ्रूटी अरोमा इसके अंदर है, थोड़ा सा फ्लोरल हिंट इसके अंदर देखने को मिलता है, बहुत प्यारा है। इसके अंदर वो आ, गेंदे का जो फूल आता है उसकी भी हल्की हल्की वाइब्स देखने को आपको मिल जाती है। मस्की ट्रेल है इसके अंदर, वुडी ट्रेल है और बहुत बढ़िया सा खसका एक अर्थी इफेक्ट देखने को मिलता है। और फ्रेशनेस की साइड ही है, जो फ्रूटी इफेक्ट इसके अंदर डाले हुए हैं वो थोड़े खट्टे फ्रूट है, पूरा बड़ा प्लेफुल सा है। मैं विमेंस को भी सजेस्ट करता हूँ, मेंस को भी सजेस्ट करता हूँ। इसका जो प्राइस है सेवनटीन थर्टी रुपीज़, सत्रह सौ तीस रुपए के लगभग fragstalk पे देखने को मिल जाएगा। परफॉर्मेंस इसका लाजवाब है, फ्रेश फ्रेग्रेंस होने के बावजूद भी सात घंटे साढ़े सात घंटे तक दूसरे लोगों को महसूस होता है अगर आप इसके आठ से बारह स्प्रेज लगाएंगे तो। मजेदार चीज है, इसे भी आप चेकआउट कर सकते हैं और ऑफिस फ्रेंडली है, जब चाहे तब आप इसे लगा सकते हैं, सबको ये पसंद आता है। दोस्तों बढ़ते हैं नंबर फिफ्थ पे और ये जो चीज है बड़ी कमाल की है, ये है एमिर लाइन का थ्रीलियम, जो कि क्लोन करता है रोजा डो का एलिजियम का। रोजा डो का जो एलिजियम है, एलिजियम है काफी महंगा आता है, तकरीबन तीस चालीस हजार रुपए के लगभग वो कॉस्ट करता है। वहीं ये चीज बड़ी प्यारी सी फ्रेग्रेंस है और सेम बॉटल भी लगभग उसकी ऐसी ही दिखती है। इसका डेडिकेटेड वीडियो मैंने ऑलरेडी बना रखा है। तो ये जो चीज़ है ये कुछ इस तरीके से आपको दिखती है। प्रेजेंटेशन भी बहुत बढ़िया है और इसका जो प्राइसिंग है वन ट्रिपल नाइन रुपीज़ के लगभग fragstalk पे देखने को मिल जाता है। और इसके अंदर बहुत बढ़िया से आपको लेमनी वाइब देखने को मिलते हैं शुरुआत में, खट्टे खट्टे सिट्रसी फ्रूट्स देखने को मिलते हैं। उसके साथ में इसमें भी वटीवर का नोट यूज हुआ है जो इसको सौंधा इफेक्ट देता है, थोड़ा सा अर्थी इफेक्ट देता है। कुछ बहुत यूनिक वाइब देखने को मिलते हैं। इसके अंदर एम्ब्रोक्सिन का नोट यूज हुआ है, एम्बरग्री का नोट यूज हुआ है। तो ये जो चीजें हैं ये मर्दाना फ्रेग्रेंस बनाती है, फ्रेग्रेंस को और एक अलग सा सौंधा सौंधा सॉल्टी एक्वाटिक टाइप का इफेक्ट डालती है। जो एम्बरग्री है वो बड़ा महंगा perfume आता है क्रीड का एवेंटस, उसमें भी वो यूज होता है और वही सिंथेटिक इंग्रेडिएंट इसमें भी यूज हुआ है। तो पूरा का पूरा जो चीज़ है आपको एक यूनिक डायरेक्शन में ले जाएगा, जेनेरिक नहीं लगता है। जब भी आप लगाते हैं तो किसी हवा में बहुत अच्छा घुलता है, जब भी किसी की नाक को टच करेगा तो उनको मज़ा ही आ जाएगा, उस तरीके की चीज़ है। बस दिक्कत यह है कि इनका परफॉर्मेंस बहुत ज़्यादा नहीं मिलता है। ये तकरीबन मैंने जब इसके आठ से बारह स्पेस लगाता हूँ तो चार साढ़े चार घंटे फील होता है, लेकिन इन चार साढ़े चार घंटे में अगर किसी को इसकी फ्रेगरेंस आई तो समझ लीजिए कि वो उसको मज़ा ही आ जाएगा। वो तो या तो इसके बारे में पूछेगा या फिर दिमाग में उनके बैठ जाएगी आपकी छवि, उस तरीके की चीज़ ये है। तो परफॉर्मेंस थोड़ा सा कम है लेकिन फ्रेगरेंस क्वालिटी टेन ऑन टेन है। इसकी फ्रेगरेंस मुझे बहुत पसंद आती है। दोस्तों बढ़ते हैं नंबर फोर पे और ये जो चीज़ है बड़ी कमाल की है। इसका डेडिकेटेड वीडियो मैंने ऑलरेडी बना रखा है जो आपको आई बटन पे मिल जाएगा। इसका नाम है आ, Paris Corner का है बारकोड सिग्नेचर, जो कुछ इस तरीके से दिखता है। यहाँ बारकोड आपको देखने को मिल जाएगा, Paris Corner ऊपर देखने को मिलता है। प्रेजेंटेशन का उस वीडियो में आप जाके देख सकते हैं। और जो बॉटल है बड़ी प्यारी सी आपको दिखती है, कुछ इस तरीके से एकदम वाइट वाइट क्लीन वाइट। एक बड़ा महंगा perfume आता है क्रीड का सिल्वर माउंटेन वाटर, ये उसी का क्लोन करता है। और क्रीड का जो सिल्वर माउंटेन वाटर है आपको ऐसा फील देता है कि आप बर्फीली वादियों में गए हुए हो या फिर पहाड़ियों में जहां बर्फ जमा हुआ है वहां गए हुए हो और वहां ग्रीन टी का मजा ले रहे हो।
बहुत सिट्रसी फ्रेग्रेंस, इसके अंदर ग्रीन टी का नोट मुझे बहुत पसंद आता है। ग्रीन टी है जो इसे हल्का सा फॉरेस्ट्री टाइप का नॉन्स देती है, ग्रीन लीफी टाइप का नॉन्स देती है और उसके साथ में बहुत बढ़िया सा सिट्रसेस यूज हुए हैं, खट्टे फ्रूट्स यूज हुए हैं, जिसमें लेमन का नोट प्रोमिनेंट देखने को आपको मिल जाता है। कुछ मस्की अरोमा इसके अंदर है। कहने में बड़ा आसान लग रहा है लेकिन उतना ही यूनिक और कॉम्प्लिकेटेड चीज़ ये है। बस आपको इसे चेक करना है तो आपको इसे लेना ही होगा, उस तरीके की चीज़ है। एहसास बड़ा मस्त दिलाती है और अगर तेज गर्मी का टाइम है और अगर आप इसे लगाएंगे आपको ठंडक का एहसास हंड्रेड परसेंट होगा, इसकी मैं गारंटी देता हूँ आपको। ये जो चीज़ है आपको ओनली थर्टीन फोर्टी फाइव रुपीज़ में देखने को मिल जाएगी fragstalk डॉट इन पे। परफॉर्मेंस इसका बढ़िया है, छह घंटे तक दूसरे लोगों को महसूस होता है, उसके बाद क्लोज हो जाता है। शुरुआत में मैं आपको रिकमेंड करूंगा कि आठ स्प्रे से ज्यादा मत लगाइएगा। अगर आपको ऐसा लगे कि मुझे ज्यादा स्प्रे की जरूरत है तो ही जाइएगा, क्योंकि किसी किसी को ये ज्यादा स्ट्रॉन्ग लगता है, किसी किसी को ज्यादा चुभता है, तो आप थोड़ा थोड़ा करके लगाइए और इसका मजा लीजिए। ओहो, हम बढ़ चुके हैं नंबर थ्री पे और थ्री नंबर की बात करने से पहले आपसे रिक्वेस्ट करना चाहूंगा, प्लीज इस वीडियो को लाइक कर दीजिए, मुझे बहुत ज्यादा खुशी मिलेगी। काफी मेहनत लगती है और अगर आप ये चैनल सब्सक्राइब कर लेंगे हमारी मुलाकात होती रहेगी और इस तरीके की खुशनुमा एहसास वाली फ्रेग्रेंस जर्नी में मुझे आपकी ज़रूरत है, मज़ा आएगा इस जर्नी में, प्लीज़ सब्सक्राइब कर लीजिए। और ये जो चीज़ है ये है फ्रेनेटिक मैन, जो कि एमिर लाइन का ही आता है और बड़ा खूबसूरत सा आ, क्लोन है डियोर के सवाज का, जो कि सेक्सी फ्रेग्रेंस माना जाता है और टॉप फाइव परफ्यूम्स में आराम से उसकी गिनती होती है। आज भी लोगों को बहुत ज़्यादा पसंद आता है। वहीं ये चीज़ आपको बजट में उसकी सेम वाइब्स देखने को आपको दे देगी, उस तरीके की चीज़ ये है। तो इसके अंदर क्या खास आपको देखने को मिलता है, तो जो सेवाज वाला डीएनए है, डियोर सेवाज वाला डीएनए है, उसके अंदर आपको बहुत बढ़िया से एम्ब्रोक्सिन के इफेक्ट देखने को मिलते हैं। और ये जो एम्ब्रोक्सिन का नोट है ये एक फ्रेग्रेंस को मर्दाना इफेक्ट देता है, लॉन्ग लास्टिंग बनाता है और इस फ्रेग्रेंस के अंदर वो बखूबी निभाया हुआ है। उसके साथ में थोड़ा सा आपको पेपरी स्पाइसी अरोमा देखने को मिलता है। इस चीज़ को प्लेफुल बनाने के लिए लेवेंडर का नोट यूज हुआ है। ये जो लेवेंडर का नोट है ये हवा में बहुत अच्छा घुलता है, जब भी किसी को महसूस होगा मजा आएगा, उस तरीके की डीएनए है। और ये जो डीएनए है पूरे बारह महीने आप लगा सकते हैं, सेफ माना जाता है, जब चाहें जहां चाहें वहां इसे लगा सकते हैं, उतना ज़्यादा सेफ ये माना जाता है, तो आप इस पे जा सकते हैं। इसका जो प्राइस है बहुत ही कम प्राइस है, आपको सिक्सटीन नाइनटी नाइन रुपीज़ पे fragstalk पे देखने को मिल जाएगा। परफॉर्मेंस की अगर बात करें, अगर आप इसके आठ से बारह स्पेस लगा लेंगे, छः घंटे तक दूसरे लोगों को आराम से महसूस होगा और आपके क्लोथ्स पे नेक्स्ट डे तक ये लिंगर करता रहता है। परफॉर्मेंस भी बढ़िया है और फ्रेग्रेंस क्वालिटी भी बहुत ही शानदार है। दोस्तों बढ़ते हैं नंबर टू पे और नंबर टू पे मैंने लिया है सेलेस्टियल को, जो कि इन दिनों बहुत ज़्यादा चर्चा में है और अर्पित भाई ने भी इसका वीडियो बनाया था, जो परफ्यूम ज्ञान वाले अर्पित भाई है उन्होंने। ये जो चीज़ है बहुत ही प्यारी सी चीज़ ये है, आप देख सकते हैं प्रेजेंटेशन भी काफ़ी बढ़िया है और इसके अंदर जो नोट्स यूज़ हुए हैं वो बड़े ही यूनिक है और सिंथेटिक कंपाउंड्स का यूज़ हुआ है, लेकिन जब ये चीज़ हवा में आती है लोगों को बहुत पसंद आती है।
मिनरल्स का नोट यूज़ हुआ है, मिनरल की नोट है इसके अंदर जो आपको एरी एहसास देती है, थोड़ा सा वाटरी वाला एहसास देती है, वाटरी एक्वा टाइप का एहसास देती है। और उसके साथ में कुछ एल्डिहाइड्स का नोट यूज़ हुआ है जो आपको फ्रेश लॉन्ड्री टाइप की फील इसके अंदर से आपको देखने को मिलती है। कुछ हल्का सा आपको मस्की अरोमा इसके अंदर देखने को मिलता है। एक गैनीमेड करके फ्रेग्रेंस आता है, बड़ा महंगा perfume है, आज तक मैंने ट्राई नहीं किया, लेकिन उसका क्लोन ये माना जाता है। थोड़ा सा वुडी ट्रेल इसके अंदर है, पूरा का पूरा यूनिक फ्रेग्रेंस ये है। ऐसे समझा पाना मुश्किल है और ऐसे समझ पाना इसको डायरेक्टली बहुत मुश्किल है, तो जब तक आप इसे यूज़ नहीं करेंगे तब तक ये समझ नहीं आएगा। और मेरी नज़रों में बहुत बढ़िया चीज़ ये है। परफॉर्मेंस की अगर बात करें तो आपको आराम से पाँच घंटे दूसरे लोगों को महसूस होता है, उसके बाद आपके क्लोज रहता है तकरीबन छः साढ़े छः घंटे, लेकिन पाँच घंटे तो आराम से दूसरे लोगों को महसूस होगा अगर आप इसके आठ से बारह स्प्रेज लगाएंगे। और लोगों को जिन्होंने भी इसे यूज़ किया है अच्छे कॉम्प्लीमेंट्स मिले हैं। मैं भी इसे कई बार यूज़ कर चुका हूँ और मुझे बहुत सेटिस्फैक्ट्री रिजल्ट इससे मिले। पूरे बारह महीने आप इसे लगा सकते हैं। वैसे तो हल्का सा लेदरी अकॉर्ड इसके अंदर देखने को मिलता है, हल्का सा सूट का नोट इसके अंदर देखने को मिलता है, कुछ सेफ्रॉन के हिंट, केसर का नोट भी मिलाया हुआ है। तो अपने आप में जब आप ये सारे नोट्स सुनेंगे तो आपको अजीब लगेगा, लेकिन इस फ्रेग्रेंस के अंदर बखूबी उसे निभाया हुआ है। और वैसे सुनने में ये नोट्स जितने भी हैं वो वार्म लगते हैं, लेकिन वैसा नहीं है। ये आपको गर्मियों में भी आप लगाएंगे तो भी बढ़िया रहेगा, क्योंकि इसके अंदर जो ओजोनिक वाइब देखने को मिलती है वो बड़ी प्यारी सी है। तो इसे भी आप चेकआउट कर लीजिएगा। प्राइस पॉइंट की अगर बात करें वन ट्रिपल नाइन रुपीज में आपको fragstalk पे देखने को मिल जाएगा। दोस्तों वीडियो में आगे बढ़ने से पहले ऑनरेबल मेंशन देना चाहूंगा, ये चीजें जबरदस्त है और अगर आप summer में लगाने के लिए ढूंढ रहे हैं, लिस्ट में कंसीडर नहीं कर पाया, लेकिन एमिर का जो फैक्ट्री एडिशन है उसमें रिच सेंटल, अगर सैंडलवुड को आप सिट्रसी फ्रेग्रेंस के साथ में चाहते हैं, summer के लिए चाहते हैं, तो इसका जो जो बॉटल है कुछ इस तरीके से आपको देखने को मिल जाता है, बड़ा ही प्यारा सा। और सैंडलवुड का और जो सिट्रसी अरोमा इसके अंदर देखने को मिलता है वो मज़ेदार है। और अगर आपको बस बर्गमो की खुशबू चाहिए कुछ यूनिक कॉम्बिनेशन के साथ में, तो जस्ट बर्गमो के नाम से ही आपको देखने को मिल जाता है। और अगर आपको बस सिट्रसी लेमन टाइप की फ्रेग्रेंस चाहिए, बिल्कुल प्योर सिट्रसी, तो आप इस पर जा सकते हैं। ये है अल्ट्रा सिट्रस। और ये सारे के सारे फ्रेग्रेंसेस का जो प्राइस है वो सिक्सटीन नाइन्टी नाइन रुपीज़ के लगभग fragstalk पे देखने को मिल जाता है। बहुत ही बढ़िया सा प्रेजेंटेशन और बड़े बड़े महंगे perfume आता है, मुझे लगता है लेलाबो के परफ्यूम्स के ये क्लोन करता है। और आप जूस कलर देख सकते हैं, पूरा का पूरा सिट्रसी बम ये है, तो इस पे आप जरूर जा सकते हैं। ये ऑनरेबल मेंशन थे। तीनों के तीनों फ्रेग्रेंस बहुत दमदार है, लेकिन लिस्ट में मैं इनसे कंसिडर नहीं कर पाया। तो दोस्तों फाइनली बात कर लेते हैं नंबर वन की, और इस लिस्ट में मैंने नंबर वन पे लिया है enchantment you intense pure Homme को, जो कि अगेन Paris Corner का आता है, पेंडोरा सेंट्स का आता है और बहुत ही खूबसूरत सी चीज़ ये है। और एक रिक्वेस्ट जरूर करना चाहूँगा, ये वीडियो पे आप एंडिंग एंडिंग में आ चुके हैं, आ, लास्ट तक बने रहने के लिए धन्यवाद। आप आपके बारे में जानना चाहूँगा कि आपको कौन सी चीज़ ज़्यादा पसंद आती है, मुझे कॉमेंट में ज़रूर बताइएगा। आपका करंट फेवरेट फ्रेग्रेंस भी आप मुझे बता सकते हैं, या फिर इन चीज़ों में से अगर आपने कोई भी चीज़ यूज़ की है आज तक या स्मेल की है, आपका क्या एक्सपीरियंस रहा मुझे कमेंट में ज़रूर बताइएगा। मेरे जो दूसरे सब्सक्राइबर हैं वो भी देखना चाहेंगे। और ये जो चीज़ है ये क्लोन करती है D N G light blue you intense fragrance है।
उसका ये छः सात हज़ार रुपये के लगभग आता है। वहीं ये चीज़ आपको ओनली ट्वेल्व नाइन्टी नाइन रुपीज़ में देखने को मिल जाती है। अब इसके अंदर ऐसी चीज़ क्या है, मुझे ये चीज़ क्यों इतनी पसंद आई स्पेशली summer के लिए, तो मैं आपको बताना चाहूँगा। इसके अंदर बहुत बढ़िया से ओजियोनिक वाइब देखने को मिलती है। एक समुद्र की आ, बीच पे अगर आप खड़े हैं और वहाँ से जो ठंडी ठंडी हवाएं चल रही है, थोड़ा सा फॉरेस्ट है, उनसे टकरा के जो हवाएं आ रही है, तो एक्वाटिक इफेक्ट इसके अंदर है, मरीन टाइप का इफेक्ट इसके अंदर है, थोड़ा सा ग्रीन फॉरेस्टी टाइप का इसके अंदर इफेक्ट है। तो बहुत सौंधा सौंधा ठंडा ठंडा कूल कूल वाला वाइब आपको देखने को मिलता है। कुछ मस्की अरोमा है, कुछ पाउडरी टाइप की थीम इसके अंदर देखने को मिलती है, कुछ फ्रूटी अरोमा है जुनिपर बेरीज का, ऐसा मुझे लगता है। तो ये ओवरऑल अगर आपको एक ओशनिक वाइब की थीम वाला फ्रेगरेंस चाहिए जो आपको ठंडा ठंडा एहसास दे, आप इस पर डेफिनेटली जा सकते हैं और कभी भी आप गलत नहीं होंगे अगर आप ये फ्रेगरेंस यूज़ करते हैं। हर किसी को पसंद आएगा, स्पेशली जब तेज़ गर्मियों का टाइम हो, आराम से लगाइए। जिसको भी ये चीज़ एहसास में आएगी, नाक को टच करेगी, सबको ये चीज़ पसंद करेगी। और मुझे ये चीज़ भी बहुत ज़्यादा पसंद आती है, मैं इसे रेगुलरली यूज़ करता हूँ summer में, और वहीं ये चीज़ भी मुझे बहुत ज़्यादा पसंद आती है। बजट में अच्छी चीज़ है, कहाँ छः सात हज़ार रुपये की चीज़ और कहाँ ये बारह तेरह सौ रुपये की चीज़, तो आप इस पर जा सकते हैं। और बात करें इसकी परफॉर्मेंस के बारे में, तो परफॉर्मेंस बहुत ज़्यादा नहीं है। अगेन आपको एक छोटा सा डिकेंट कैरी करना पड़ेगा जो आप इसके साथ रिफिल कर लो और अपने साथ रखो। तकरीबन अगर आप इसके 812 स्पेस लगाते हैं, जो मैं यूजुअली हर फ्रेगरेंस का लगाता ही हूँ, बशर्ते वो ज़्यादा तेज़ नहीं हो, तो अगर आप ये यूज़ करते हैं 8 से 12 स्प्रे फ्रेश फ्रेगरेंस के, तो तकरीबन चार घंटे दूसरे लोगों को महसूस होगा। उसके बाद आपके क्लोज हो जाता है, आपको हल्का हल्का पाँच छः घंटा महसूस होगा, लेकिन चार घंटे से ज़्यादा दूसरे लोगों को महसूस नहीं होगा। लेकिन इन चार घंटों में आपको मज़ा ही आ जाएगा, उस तरीके की चीज़ है। डेली आपको चाहे जिम जाना हो, चाहे आउटडोर जाना हो, चाहे ऑफिस जाना हो, चाहे दोस्तों यारों के साथ जाना हो, किसी भी ओकेशन में जाना हो, दिन का टाइम हो, आप इसे उठा के लगा सकते हैं, उस तरीके की चीज़ है, क्योंकि बहुत सेफ ही है। और डिकेंट अपने साथ कैरी कर सकते हैं, जब ऐसा लगे तो दोबारा तीन चार स्प्रे लगा के रीबूस्ट कर सकते हैं, मज़ा ही आ जाएगा। तो अगर बजट में बेस्ट चीज़ आपको चाहिए summer के लिए, तो आप इंचानमेंट ब्लू इंटेंस पे जा सकते हैं, बड़ी प्यारी सी चीज़ ये है। और उम्मीद है आपने वीडियो लाइक कर दिया होगा। मुझे कॉमेंट ज़रूर कीजिए, मैं आपकी कॉमेंट का इंतजार करूंगा। मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए अपना ख्याल रखिए, सुरक्षित रहिए। जय हिंद।